प्रेस दे बेल आइकन अन दी यूट्यूब आफ और नेवर मिस अनादर अपडेट है गाई स्वागत है आपके इस यूट्यूब चैनल के अंदर तो तो एक नेक्स्ट वीडियो के साथ स्वागत है आपका और दोस्तो आज हम बात करेंगे सिकल सेल एनेमिया डिजिस के बारे में ये बहुत ही डेंजर डिजिस है एनेमिया बीमारी होती क्या है और इसके अंदर क्या चीज होता है और इसके अंदर क्या डिपरेंट होता है जो मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर पताने जा रहा ह सबसे पहले जो important चीज होती है यह एक genetic disease है मतलब दोस्तो एक पीडी से दूसरी पीडी में होने वाली यह एक बीमारी है इस बीमारी के अंदर maximum यह बीमारी होती है हमारे blood के अंदर मतलब यह एक blood की ही बीमारी है मतलब RBC की बीमारी है RBC मिल्स आप समझे दोस्तो red blood cell red blood cell के अंदर यह बीमारी पाई जाती है इसके अंदर क्या होता है जो हमारे red blood cells होती है मतलब जो हमारे RBC होती है उसका जो normal shape होता है oval shape वह shape change होकर यह under oval shape होता है normal और वह shape change करके यह दोस्तो sickle type cell ले देती है मतलब आप change जैसा मान सकते हैं मतलब disc collide shape ले सकती है जिस कारण एक दूसरे से चिपक जाती है आप देख सकते हैं display के अंदर यह खुली-खुली होती है और यह एक दूसरे से चिपक जाती है जिस कारण आप की veins और arteries के अंदर यह block होने के chance जादा होते है नर्मलल आपके सामने diagram दिख रहा होगा इसके अंदर normal के अंदर देखे दूस्तों यह दूर दूर फेली फेली है और यह anemia के अंदर देखे दूस्तों बिल्कूल जो आप देख सकते है एनेमिया के अंदर आप एक दूसके से चिपकी हुई हुए apan है औरां भी के अंदर ही चेंज होता है इस बीमारी के अंदर के अब आप इस बीमारी का पता कैसे लग सकते हैं आपको क्या होगा तो अब को ठकान मेसमस हो की आपको कमजोरी, weakness मेसमस हो की इस बीमारी से और दोस्तों इस बीमारी robust के अंदर आप के R.B.C destroy होने लग जाती है अगर ये व्जाती है तो आपके जो Red Blood Cells होती है वो Destroy होने लग जाती है क्योंकि उनकी जो Life Spend है वो थोटा हो जाता है वो उनका Shape होता है वो Change हो जाता है इसके अंदर Hemoglobin होता है और दोस्तो RBC के अंदर यही सबसे Main जो Reason है इसका एक दूसरे से चिपक कर एक Chain का रूप ले लेती है यह RBC Red Blood Cells यहां दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके बताएए और आप हमें सपोर्ट कीजिए आपने हमें सपोर्ट किया इसके लिए बहुत बहुत धहनिवाद मैं भी चाहता हूँ वीडियो रोध बने रेगुलर बने आप हमें कमेंट की थुरूब बताएए और आप व्यूज करें इन वीडियो को अगर आप लास्तर देखेंगे तो 100% आपको समझ में आएंगे आपके वीडियो बस चाहें थांक्यू सो मच